हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप सभी का स्वागत है हमारे रेसिपीज़ की किचन में। आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी 10 मिनट में तैयार होने वाली festivalsweet की रेसिपी और इसे हम कहते हैं instant pineapple roll. बहुत ही टेस्टी है और इसे आप दो हफ्ते तक के अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ हमने लिया है एक पैन और यहाँ पे हमने डाल दी है इसमें शक्कर। तो पहले मैंने आधा कप डाल दी और फिर एक चौथाई कप इसमें शक्कर डाल दी है और हमने आधा कप इसमें पानी डाल देना है, यानी जितनी शक्कर को डूबने में पानी लगता है बस उतना ही पानी हमने इस्तेमाल किया है। और अब इसका हमें एक सिरप तैयार करना है। तो सिरप जो होता है यह हमें बिल्कुल ऐसे चिपचिपा सा सिरप तैयार करना है, बहुत ज़्यादा ऐसे तार वाला सिरप तैयार नहीं करना है। तो हमने इसे गैस पे चढ़ा दिया है और इस पर हमें लगातार इसे चलाते हुए ही हम शक्कर को घोल लेना है, क्योंकि जो शक्कर है ये अगर आप एज it is रखेंगे तो ये नीचे स्टिक हो जाती है और जल जाती है और सिरप का कलर चेंज हो जाता है। इसलिए हमें इसे लगातार चलाते हुए ही हमने शक्कर को घोल लिया और यहाँ पे हमें इसे सिर्फ पाँच मिनट के लिए बॉईल करना है। इसके बाद में फ्लेम ऑफ कर देंगे और नीचे उतार के ठंडा कर लेना है। और अब करेंगे हम जो रोल है उसकी तैयारी। तो यहाँ मैंने पैन ले लिया है, इसमें डाल देना है घी। तो यहाँ दो बड़े चम्मच घी इस्तेमाल होगा। हमने शुरू में एक बड़ा चम्मच इसमें घी डाल दिया है और बाकी का घी हम चलते हुए इस्तेमाल कर लेंगे। तो इसमें डाल दिया है हमने एक कप मैदा। तो एक कप मैदा और एक बड़ा चम्मच हमने घी ले लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाता है, दूसरा बड़ा चम्मच हमने जो एक रखा हुआ था उसे भी इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से हमें रोस्ट करना है। तो मैंने एक चम्मच घी वापस ऐड कर लिया और इसे अभी तब तक हमें अच्छे से रोस्ट करना है जब तक कि इसमें से अच्छी खुशबू ना आना शुरू हो जाए, क्योंकि जब तक इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आएगी ये अच्छे से नहीं पका रहेगा। तो ये मैदा है इसलिए इसे अच्छे से पकाना ज़रूरी है। और जब ये अच्छे से पक जाएगा, खुशबू आएगी, तब इसमें ऐड करेंगे हम सिरप। तो पहले हम एक साथ सिरप ऐड नहीं करना है, पहले आधा सिरप ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें जो लम्स है ये बिल्कुल ना रहे। और जब आपका मैदा जो है ये अच्छे से रोस्ट हो जाता है तो इसमें लम्स बिल्कुल नहीं पड़ते हैं, बिल्कुल स्मूथ सा एक डो तैयार हो जाता है। और बचा हुआ सिरप भी अब हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो सिरप ख़त्म हो गया है, तो इसमें हम ये बचा हुआ सिरप डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब इसमें ऐड करेंगे हम इमल्शन। तो आप अपने मनचाहे फ्लेवर वाला इमल्शन इसमें ऐड करना है। अगर इमल्शन नहीं है, एसेंस है, तो आप एसेंस और उसी से ही रिलेटेड फूड कलर इसमें ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये नॉन स्टिक पैन में है इसलिए ये बिल्कुल स्टिक नहीं होता है। तो हमने बिल्कुल मिक्स करने के बाद में तुरंत फ्लेम ऑफ कर दी और इसे नीचे उतारने के बाद में पैन गर्म है, इसे इसी तरीके से चलाते हुए हमें मिक्स करना है। तो लगभग दो मिनट हम पैन में ही इसे इसी तरीके से चलाते रहेंगे।
और उसके बाद में हमने एक ग्रीस की हुई थाली में निकाल लिया है डो। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो हमने डो लगाया है ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए। तो थाली में पहले घी लगाएंगे, उसके बाद ही ये जो हमने डो तैयार किया उसमें अच्छे से मसल लेना है। तो लगभग इसे तीन से चार मिनट तक हम इसी तरीके से मसलते रहेंगे। तो इसे हमने अच्छे से मसल लिया। उसके बाद में हमने जो बटर पेपर है उसके ऊपर हमें डस्ट कर लेना है sugar पाउडर या आइसिंग sugar. यहाँ मैंने आइसिंग sugar का यूज़ किया है और बिल्कुल थोड़ा सा डो लेके हमें हाथ से इसे इस तरीके से फैलाना है। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने उंगलियाँ किस तरीके से करी हैं। उंगलियों को आप जैसे फैलाएंगे तो ये जो रोल है ये भी उसी तरीके से फैलेगा। और बटर पेपर पे जब हम रोल तैयार करेंगे तब हमें इसमें शुग जो आइसिंग sugar है या sugar पाउडर है ये डस्ट ज़रूर कर लेना है, क्योंकि ये जो रोल है ये चिपक जाता है। तो यहाँ उंगलियों की मदद से हमने रोल तैयार कर लिए हैं और आपको जितना थिक या थिन रखना है ये आप पर डिपेंड करता है। तो हमने सारे रोल तैयार कर लिए हैं और हर एक मिनट के बाद में हमें रोल को अच्छे से रोल कर लेना है। यहाँ आप देख सकते हैं हाथ की मदद से हम इसे अच्छे से रोल कर लेंगे, क्योंकि ये रखे रखे जो फ्लैट शेप हो जाता है, क्योंकि ये थोड़ा उस वक्त उसमें गीला रहता है, तब तक जब ये हार्ड नहीं हो जाता तब तक हम इसे लगातार इसी तरीके से रोल करते रहेंगे। और जब ये हार्ड हो जाता है इसके बाद में इसे कट कर लेंगे, तो ये रोल करने में और भी आसानी रहेगी। तो हम हर एक मिनट के बाद में इसे इसी तरीके से रोल कर रहे हैं, थोड़ा रेस्ट करने देते हैं, फिर थोड़ा रोल करते हैं। ऐसे तीन से चार बार हमें ये प्रोसेस कर लेनी है, जिससे हमारे जो रोल हैं ये बिल्कुल राउंड शेप में रहेंगे, बिल्कुल फ्लैट नीचे से नहीं होंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये राउंड शेप रहता है और अगर आप इसे एज it is छोड़ देंगे तो नीचे से फ्लैट हो जाता है, क्योंकि इसी के वेट से ये फ्लैट हो जाता है। तो जब हार्ड अच्छे से हो जाते हैं उसके बाद में हम रोल कट कर लेंगे। तो आप जितनी इसे लंबाई रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आपने इसे कट कर लेना है। और जब इसे कट कर लेते हैं तो इसकी जो किनारे जो एजेस होते हैं इसे हमें टैप करके लेवल कर लेना है और आप मनचाहे तरीके से इसे डेकोरेट करना है। तो यहाँ मैंने ग्रीन फूड कलर का और रेड फूड कलर का यूज़ किया है और टूथपिक की मदद से ऐसे लाइनिंग बना ली है। तो ये बहुत अच्छा लगता है। आप अपने तरीके से इसे डेकोरेट करें और इसे आप स्टोर कर लेना है एयर टाइट कंटेनर में। तो दो हफ्ते के लिए इसे अच्छे से स्टोर कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। Thank you for watching.